गरीब धन जननी धन भूमि धन, धन नगरी धन देश, धन करणी धन कुल धन, जहां साधु प्रवेश। जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के चौहत्तरवें अवतरण दिवस के अवसर पर दिनांक 6, 7, 8 सितंबर 2024 को नेपाल सहित भारत के सभी सतलोक आश्रमों में तीन दिवसीय महासमागम का आयोजन किया जा रहा है। इस पवित्र अवसर पर तीन दिवसीय अखंड पाठ, विशाल भंडारा, विशाल सत्संग समारोह जैसे कई भव्य कार्यक्रम भी होंगे, जिसमें आप सभी नगर व ग्राम निवासियों को इस विशाल अद्वितीय भंडारे में सादर आमंत्रित किया जाता है। आयोजन स्थल का पता है सतलोक आश्रम, धनाना धाम, सोनीपत, हरियाणा। इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण सुबह सवा नौ बजे से दोपहर सवा बारह बजे तक Sant Rampal ji Maharaj YouTube channel और spiritual leader Sant Rampal ji Maharaj Facebook page पर भी देख सकते हैं।
प्रभु राम देव भगवान अल्लाह खुदा ईश आदि नाम एक ही शक्ति के हैं। वो कैसा है, कहां है, कैसे मिलता है, किसने देखा है? ये प्रश्नवाचक चिन्ह पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिए जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के अमृत वचन, सर्व पवित्र धर्मों के पवित्र शास्त्रों के आधार पर।
पुण्यात्मा परमात्मा कहा करते, तीन देव की जो करते भक्ति, यानी भक्ति का अर्थ होता है इष्ट रूप में मान के उन पर आश्रित हो जाना, उनके अतिरिक्त और किसी की पूजा नहीं करते, यानी इष्ट रूप में मानकर जो साधना की जाती है उसके हम भक्त कहलाते हैं। तो क्या बताते हैं, तीन गुण, तीनों गुण की भक्ति में ये भूल पड़ो संसार, और कह कबीर निज नाम बिना तुम कैसे उतरो पार। अब फिर देखिएगा गीता अध्याय नंबर पंद्रह का श्लोक नंबर दो, पंद्रह का और श्लोक नंबर दो में कहा है, उस संसार की तीनों गुण रूप, जल से बड़ी हुई नहीं, तीनों गुण रूप शाखाएं, विषय परवाला शाखा, संस्कृत भी पढ़ लेंगे, विषय परवाला शाखा यानी ये विषय भोग रूप कोपलों वाली देव मनुष्य आदि योनि रूपी शाखा नहीं, विषय विकारों वाली शाखा है तीनों गुण, रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी। नीचे और ऊपर फैली हुई है, सर्वत्र नहीं है ये। ऊर्ध्व माने ऊपर और अध माने नीचे फैली हुई है। और मनुष्य लोक में कर्मानुबंधनी यानी कर्मों के अनुसार बांधने वाली, जैसा जिसने कर्म किया है इतना ही फल देते हैं, ये जकड़े रखते हैं तीनों देवता। ये इसकी मुख्य है जड़ें, जड़ हैं ये संसार रूपी वृक्ष की जड़ नहीं, हमें या बांधे रखने कर्मानुसार या बांध रखने के ये मूल कारण है। ये ब्रह्मा विष्णु महेश ये नीचे और ऊपर व्याप्त हो रही है, सब जगह नहीं। अब तीसरे में क्या कहा कि उस संसार वृक्ष का स्वरूप जैसा कहा गया है वैसा यहाँ विचार काल में गीता ज्ञानदाता कहता है जैसा इसके विषय में जानकार बताते हैं वो यहाँ नहीं पाया जाता। वो इस संसार रूप वृक्ष का जैसा स्वरूप का है वैसा यहाँ विचार काल में यानी तेरे और मेरे गीता जी के विवेचन में, डिस्कशन में नहीं पाया जाता। यानी मैं नहीं बता पाऊंगा इसकी पूरी जानकारी, क्योंकि इसकी न आदि और न अंत है। गीता ज्ञानदाता कहता मैं इसके आदि और अंत से परिचित नहीं हूँ और न इसकी अच्छी प्रकार से स्थिति है। इसलिए इस सुविरुढ़ मूलम, सुविरुढ़ मूलम अति दृढ़ मूल वाले, ये नहीं अति दृढ़ मूल वाले, क्योंकि ऊपर को जो जड़ रूपी है, जैसे आपने ये देखा, अब यहाँ तक तो आपने देख लिया, देखिएगा, अब यहाँ तक तो आपने देख लिया कि ये अक्षर पुरुष तो एक पेड़ हो गया जमीन से बाहर, सरपुरुष इसकी डार हो गई, तीनों देवा शाखा हो गई, हम पात रूप में समझ ले, लेकिन ये जड़ भी शेष बच गई। ये है वो पूर्ण परमात्मा। इसको पूर्ण ब्रह्म कहो, परमेश्वर कहो, परम अक्षर ब्रह्म कहो, तो ये जड़ है। अब जड़ से ही सारी खुराक मिलती है पौधे से पेड़ को, तो सबका धारण पोषण करने वाला भी यही परमात्मा हुआ, जो जड़ रूपी यानी परम अक्षर ब्रह्म परमात्मा है। ये, ये जड़ है, ये परम अक्षर ब्रह्म है। ये है कौन? ये देखिएगा, ये वो है परमात्मा जो काशी में धानक जुलाहा बनकर रहे थे 120 वर्ष तक, और ये लीला बताकर अपने द्वारा रची हुई सृष्टि को बताकर चले गए थे। अब ये कंसेप्ट क्लियर करते हैं कि रजगुण ब्रह्मा है, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी। देखिएगा, ये मार्कंडेय पुराण, ये मार्कंडेय पुराण है, ये गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है, सचित्र मोटा टाइप, ये गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित है और इसके 123 पृष्ठ पर हम आपको दिखाते हैं।
मार्कंडेय ऋषि बता रहे हैं, मार्कंडेय ऋषि, यहाँ से मार्कंडेय ऋषि का ये वचन चल रहा है और यहाँ आ जाते हैं हम 123 पृष्ठ पे। अब क्या बताते हैं, रजोगुण प्रधान ब्रह्मा, तमोगुण प्रधान रुद्र, सत्व प्रधान विश्वपालक विष्णु हैं। यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण हैं। स्पष्ट हो गया। रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी, यही तीनों देवता हैं और यही तीन गुण, तीनों देवता कहो या तीन गुण कहो, एक बात है। और, और कति कंसेप्ट क्लियर करते हैं। देवी भागवत के अंदर संस्कृत भी साथ है। अब हम संस्कृत भी पढ़ लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। अथ श्रीमद् देवी भागवत सभाष्टिकम समात्यम, खेमरा श्री कृष्ण दास प्रकाशन, मुंबई से ये छप। इसके तीसरे स्कंद के ग्यारहवें पृष्ठ पे ये तीसरा स्कंद है। अथ श्री मद देवी भागवते भाषा टीका युक्ते तृतीय स्कंद प्रारंभते। ये तीसरा स्कंद प्रारंभ होता है संस्कृत सहित और टीका सहित है। इसका ये प्रश्न नंबर ग्यारह है। और ये देखिएगा, इसका अध्याय नंबर पाँच है, ये अध्याय पाँच, और इसके आठवां श्लोक पढ़ेंगे पांचवें अध्याय का, तीसरे स्कंद का। ये सातवां या समाप्त होता है, आठवां या प्रारंभ होता है। हे माता, भगवान शंकर अपनी माता दुर्गा से कह रहे हैं, यदि हमारे ऊपर आप सदा हम आप दया युक्त हो तो हमको तमोगुण में किस प्रकार प्रदान किया है। ब्रह्मा रजोगुण और हरि सतगुण युक्त किए हैं, क्यों किए हैं? अब हम संस्कृत भी पढ़ेंगे, देखिएगा। ये सातवां समाप्त हुआ, आठवां श्लोक प्रारंभ होता है। यदि दया धर्मना न सदाम्बिके कथम अहम विहित च। शंकर भगवान कहते हैं कथम अहम मैं बना दिया, विहित च, अंबिके माने माता, तमोगुण है, मैं तमोगुण क्यों बना दिया? कमल जय, कमल से उत्पन्न होने वाले ब्रह्मा को रजोगुण संभव है, रजोगुण क्यों उत्पन्न कर दिया? और सुहित है क्यों सतोगुण हरि, और सतोगुण विष्णु जी को सतोगुण क्यों बना दिया? इति सिद्धम, इति सिद्धम रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिव जी। अब आइएगा श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर। अब एक तो हमने पढ़ लिया, समझ भी लिया, ऊपर को जड़ वाला, ऊर्ध्वमूलम अध शाखम, ऊर्ध्वमूलम अध शाखम, ये पहली कैस कक्षा के साथ कैदा हो जाएगा आपके लिए, कुछ दिनों में देख लेना। ऊर्ध्व माने ऊपर ने, मूल है जड़ है, समझो ऊपर को मूल वाला नीचे को शाखा वाला। ये संसार रूपी पीपल का एक अविनाशी वृक्ष कहा गया है। छंदासी यस्य प्रणाली, जिसके ये विभाग हैं, पत्ते आदि सब विभाग हैं। तम वेद, ये तम वेद, ये माने जो, तम माने उस अज्ञान अंधकार में छुपे हुए को जानता स वेदविद, वो तत्वदर्शी संत है। इन्होंने तड़ंगा अड़ा रखा है आदि पुरुष परमेश्वर मूल वाले, ये तो यहाँ तक ठीक लिख दिया। ब्रह्मा रूप मुख्य शाखा वाले, इनकी बुद्धि उड़े घसड़े थी उल्टी सुल्टी। और फिर कहे संसार रूपी पीपल के वृक्ष को अविनाशी कहते हैं, वेद जिसके पत्ते कहे गए। और उस संसार रूपी वृक्ष को जो पुरुष मूल सहित यानी जड़ सहित जानता है, जड़ से लेकर पत्तों तक जानता है, तत्व से जानता है, सवेदविद, वह वेद के तात्पर्य को जानने वाला है। अब देखना, अब इस संसार रूपी वृक्ष के क्या बताया है कि उस संसार रूपी वृक्ष की तीनों गुण रूपी, तीनों गुण रूपी, ये ये अनुवाद गलत कर रहे हैं। विषय पर वाला शाखा, विषय विकारों वाली ये शाखा, रजगुण ब्रह्मा सदगुण विष्णु तम गुण शिव जी, तीनों गुण रजगुण ब्रह्मा सदगुण विष्णु तम गुण शिव जी रूपी शाखाएं नीचे और ऊपर फैली हुई हैं। और मनुष्य लोक में कर्मानुसार यही हमें यहाँ पर फंसा कर रखते हैं, बांध कर रखते हैं, ये ऊपर नीचे व्याप्त हैं। और फिर बताया है तीसरे में, इस संसार रूपी वृक्ष का स्वरूप जैसा कहा है वैसा यहाँ विचार काल में, यानी तेरे और मेरे गीता जी के डिस्कशन में नहीं पाया जाता। मैं नहीं बता पाऊंगा तुझे इसका आदि और अंत मुझे ज्ञान नहीं, और नहीं इसकी अच्छी प्रकार कोई स्थिति है। इसलिए इस सुविरुढ़ मूलम यानी अति दृढ़ मूल वाले, क्योंकि वो ऊपर परमात्मा का जो ऊपर का क्षेत्र और भगवान वो तो अविनाशी है, आप अति दृढ़ है। और संसार रूपी पीपल के वृक्ष को दृढ़, इन्होंने क्या कहा, असंग शस्त्रेण छित्वा, इसका अर्थ बनता है वैराग रूप शस्त्र द्वारा नहीं, तत्व ज्ञान रूपी शस्त्र द्वारा काट कर, यानी उस तत्व ज्ञान रूपी ज्ञान, तत्व ज्ञान से समझ कर उसके पश्चात, ये चौथा श्लोक यहाँ अनुवाद है इसका। उसके पश्चात परम पद रूप परमेश्वर को भली भांति खोजना चाहिए।
ज, ज, जिसमें गए हुए पुरुष फिर लौटकर कभी लौटकर संसार में नहीं आते, और जिस परमेश्वर से इस पुरातन संसार वृक्ष की प्रवृत्ति विस्तार को प्राप्त हुई है, उसी आदि पुरुष नारायण के मैं शरण हूँ। इस प्रकार दृढ़ निश्चय करके उस परमेश्वर का मनन और निधि ध्यासन करना चाहिए। परपदे माने उसकी पूजा करनी चाहिए, निधि ध्यासन नहीं। परपदे माने पूजा। अब यहाँ क्या हो गया इसका अर्थ? इसका सीधा सा अर्थ हो गया गीता ज्ञानदाता अपने से अन्य किसी समर्थ परमात्मा की शरण में जाने को कहता है और उसकी पूजा कर और सब बातें त्याग दे, यानी अपनी पूजा को भी मना करता, केवल उसी की पूजा कर जिसने संसार रूपी वृक्ष की रचना की है, जिससे संसार रूपी वृक्ष की प्रवृत्ति विस्तार को प्राप्त हुई है। अपने आत्माओं गीता ज्ञानदाता अपनी स्थिति बताता है अर्जुन चौथे अध्याय के पांचवें और नौवें श्लोक में, दूसरे अध्याय के बारहवें श्लोक में, दसवें अध्याय के गीता जी के दूसरे श्लोक में कि अर्जुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुके हैं, तू नहीं जानता मैं जानता। मेरे जन्म और कर्म अलौकिक हैं। इससे सिद्ध हो गया कि गीता ज्ञानदाता तो स्वयं कह रहा मैं नासवान हूं, तो उस नासवान की भक्ति करके वो उस स्थान को कैसे प्राप्त कर सकता जहां जाने के बाद फिर लौटकर संसार में नहीं आते। तो इससे सिद्ध हो गया कि गीता ज्ञानदाता से कोई अन्य परमात्मा है और उसकी साधना करने से ही ये जन्म और मृत्यु का दीर्घ रोग कटेगा। और जब तक ये जन्म और मृत्यु का रोग नहीं कटेगा तो हम सुखी नहीं हो सकते, मोक्ष हमारा मोक्ष नहीं हो सकता। हम यहाँ बंधन में बंधे हुए हैं, कर्मों के बंधन से, और सतलोक में जाने के बाद हमारे ऊपर किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं। अपने आत्माओं जैसे ये अन्य संत बतावे बताते हैं कि परमात्मा वहाँ निराकार है, सतलोक में प्रकाश ही प्रकाश है, फिर हम टिंडे लाएंगे उस प्रकाश में, क्या कराएंगे जाके भाई, उसमें डूब के मर जाएंगे। वहाँ कुछ एक आध सिर फिराने का वो बूंद सी बूंद सी घूमती है प्रकाश में, महात्माएं वहाँ मौज मारती हैं। बूंदा ने के मौज हो बता, उस मछली घूमे आकर जल में धक्के खाती अंडे। वहाँ जैसी ये सृष्टि है एज it is है वहाँ पर, लेकिन उनका मटेरियल नाशवान नहीं है। शरीर जो है प्रत्येक नर नारी का अमर शरीर है, युवा शरीर है, कभी वृद्ध नहीं होते, कोई रोग नहीं, किसी चीज़ का अभाव नहीं। अब यहाँ क्या करते हैं हम, जिसके पास थोड़े से पैसे हो जाए, बच्चों की हो जाए छुट्टियां, फिर धक्के खान जाएंगे हम शिमला और कुल्लू और मनाली में सैर सपाटे करने के लिए। और वहाँ कितने दिन रहेंगे? पाँच चार दिन के बाद जेब खत्म हो जाए, फिर वापस वहीं आकर के सारा दिन उसी गर्मी में फिर रहना। तो हम इन सैर सपाटियां वहाँ करा करांगे सतलोक में, कदी एक ना कोई काम करना, ना मृत्यु होनी, ना बूढ़ा वृद्ध अवस्था आनी, ना राग द्वेष कति नाम मात्र का नहीं है। पर अपने आत्मा यहाँ तो ना जाने कितना अच्छा आदमी दिखता और के बिजली डाल दे एक मिनट में घर के ऊपर, परिवार सदस्य के कोई मुकदमा कर दे, कोई और पैसे लेकर ना दे, खेचा तानी लट्ठम लट्ठा मुकदमेबाजी। तो वहाँ ऐसा कुछ नहीं है। और पुण्यात्मा यहाँ देख लो आप, हम बूढ़े ना हो और मौत ना हो, चाहे हमारा कितना दुख आ जाओ कोई प्रॉब्लम नहीं, हम तो क्यों कति आदत आदि बन गया इसके साथ खेचम खेचा रहने के। तो वहाँ तो कोई दुख भी नहीं, तो वहाँ की रुचि बनेगी आपकी। अब यहाँ तो डेथ होनी है, यह तो आप पल्ला गांठ मार लो, आप ना ना समझ में आओ तो भी यह तो होनी ही होनी है, ये तो अंडरस्टूड है, सबने मालूम है। और फिर यहाँ जिस कोठी और बंगले और पुत्र और पुत्रियों को, इन कारों को आप अपना मान रहे हो, ये आपकी कहाँ है? मृत्यु होते ये तो खत्म आपसे। फिर इनकी आशा क्या रखेंगे? क्योंकि यहाँ इस ज्ञान से आपकी आशा हटेगी और यह सच्चाई के आधार से हटेगी। यहाँ से इनमें कति आस्था नहीं रहते। आप यहाँ कितने सुख से रह रहे हो, आपको पता चल जाएगा ये ठिकाना ठीक नहीं। तो फिर हम क्यों ना रुचि, फिर यहाँ से आशा हटेगी तो वहाँ लगेगी। और जहाँ आशा ता वासा हुई, मन कर्म वचन सुमरियो सोई, तो उसमें रुचि बनेगी आपकी। इब कोई कितनी बात बनाता हो वहाँ लीन हो जावांगे। लीन कौन कौन होना चाहेगा लीन? ये तो कहने की बातें हैं। तो परमात्मा ने आकर के वो ज्ञान दिया और आंखों देखा, उन महापुरुषों ने बताया जिन्होंने परमात्मा को देखा, वहां से वापस आके बताया कि वो, लेकिन उन्होंने ऐसे कोड वर्डों में लिखा है वो जनसाधारण को समझ नहीं सकता। उसके लिए टीचर की आवश्यकता छोड़ गए भगवान कबीर साहब कि गुरु बिन माला फेरते, गुरु बिन देते दान, गुरु बिन दोनों निष्फल हैं चाहे पूछो वेद पुराण। गुरु बिन वेद पढ़े जो प्राणी, समझ न सार रहे अज्ञानी। गुरु बिन काहू न पाया ज्ञाना, जो थो था बुस छड़े मूड किसाना।
तो गुरु के को इतना महत्व इसलिए दिया कि वो, वो ऐसे कोड वर्डों में लिख गए परमात्मा कबीर साहब अपनी वाणी को लिखवा गए कि कबीर पंथी नहीं समझ सके, क्योंकि काल ने कहा था कि तेरे नाम से मैं बारह पंथ चलाऊंगा, द्वादश पंथ करूं मैं साजा, नाम तुम्हारा ले करूं आवाजा। द्वादश पंथ नाम जो ले ही, हमरे मुख में आन समोही। और अनेक पंथ चलाऊं, या विद जीवों को भरमाऊं। जाओ जोग जीत संसारा, जीवन माने कहा तुम्हारा। जीव तुम्हारा कहा न माने, हमरी ओढ़ हो बाद बखाने। अब ये कबीर पंथी नहीं समझ सके परमात्मा की महिमा को, और कबीर सागर न पढ़ रहे ये कबीर वाणी पढ़ रहे न तो पीढ़ी की पीढ़ी चली गई इनकी छह छह पंद्रह पंद्रह छह सौ साल में, और ये कख नहीं समझ सके सतलोक और सतपुरुष के बारे में। इसलिए आदरणीय धर्मदास साहिब जी से परमात्मा ने कहा था, धर्मदास मेरी लाख दुहाई, ये मूल ज्ञान की तो बाहर ना जाई। मूल ज्ञान बाहर जो पढ़ी या बिचली पीढ़ी हंस नहीं तरही। तो इसलिए परमात्मा ने इस काल के साथ आंख में चौनी करके और अब आपको शिक्षित बनाना पड़ा ना, ये विष आपको कतई नहीं खान दो भगवान। चौथा युग बीत गया था, ये विष हमारे निकट नहीं आने दिया ये शिक्षा का, इतनी बेईमान बनाती है ये। लेकिन अब काल ने कहा था उनको इतना गिरा दूंगा, नकली पंथ अपने नाम से, एक तेरे नाम तो कबीर नाम से पंथ चलवा दूंगा, हैं। और कबीर कबीर सदगुरु है, कबीर साहब हैं, हम कबीर पंथी हैं, गीत गाया करेंगे, उनके पास मंत्र वो है नहीं जिससे मोक्ष होगा, तो मेरे मुंह में फंसे रहेंगे। उन द्वादश उन पंथों में जो नाम लेगा वो मेरे ही मुख में रहेगा। अब परमात्मा ने दया करी पुण्यात्माओं, इस दास को भेज दिया अपना रिप्रेजेंटेटिव बना के, और वो बुद्धि दे दी उस दास को परमात्मा ने। कबीर जी ने अपने द्वारा लिखे हुए उन कोड, कोड वर्डों को अब इस दास के द्वारा सार्वजनिक करा रहा आपके सामने। तो पुण्यात्माओं, ये कबीर पंथी नहीं समझ सके, और ये राधा स्वामी धन धन सदगुरु जय गुरुदेव वाले, ये शिवदयाल जी से ही निकले हुए, ये सच्चा सौदा सिरसा जगमाल वाली, ये उसी काल के चलाए हुए पंथों में से एक है। तो अब प्रसंग चल रहा था, परमात्मा ने 600 वर्ष पहले आकर कहा था और धर्मदास जी को बताया था कि एक बार मेरी इस काल के साथ वार्ता हुई थी, तब उसने कहा था कि कलयुग में ऐसे कर दूंगा इन प्राणियों को, ये भक्ति योग्य नहीं रहेंगे। तो परमात्मा ने आपको पहले शिक्षा दी, उनको मालूम था ये बिगड़ेंगे खूब, हम बिगड़ भी खूब लिए, क्योंकि अच्छी पोस्ट होगी, अच्छी कार कोठी होगी, राम की जरूरत नहीं समझ रहे हम। और कल न गधा बन का कुमार तरह का ढाई मन का बोरा जब पता चलेगा, तो वो ज्ञान नहीं हमारे को, वो ज्ञान इस ज्ञान से ही होगा, इस तत्व ज्ञान से होगा। तो पुण्यात्माओं, अब हमने वो मोक्ष प्राप्त करना है जहाँ जाने के बाद फिर लौटकर हम कभी संसार में नहीं आते। तो वो कौन है? वो परम अक्षर ब्रह्म है, वो सतपुरुष अमर पुरुष है। गीता अध्याय नंबर सात के श्लोक नंबर उनतीस में गीता ज्ञान दाता ने कहा कि अर्जुन, जो मैंने तुझे ज्ञान बताया है कि तत्वदर्शी संत की खोज कर ले, फिर वो तत्वदर्शी संत तुझे उस परमात्म तत्व का ज्ञान बताएगा, वो तत्व ज्ञान बताओगा तेरे को। उस तत्व ज्ञान को समझने के पश्चात उसमें लिखा सातवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में कहा है कि जरा मरण मोक्षाय यतन्ति ते, जो माम आश्रित है, यानी मेरे द्वारा दिए गए इस ज्ञान को आश्रय बनाकर तत्वदर्शी संत की खोज कर लेते हैं। और जो केवल यहाँ जरा माने बुढ़ापा, वृद्धावस्था का दुख, मरण माने मृत्यु, जरा और मरण से छूटने के लिए जो प्रयत्न करते हैं और संसार की किसी वस्तु की जो डिमांड नहीं रखते, वे तत् ब्रह्म विदु, ब्रह्म तत्व विदु, और वो उस, उस परमात्मा तत् ब्रह्म को जानते हैं। और अखिलम, अखिलम च अध्यात्म, सारे अध्यात्म को जानते हैं और सभी कर्मों से परिचित हैं। यहाँ के सभी कर्मों से और पूरे अध्यात्म मार्ग से वो लोग परिचित हैं जो केवल जरा और मरण से मोक्ष के लिए ही प्रयत्न कर रहे हैं। आठवें अध्याय के प्रथम श्लोक में गीता ज्ञानदाता से अर्जुन ने पूछा, किम तत्ब्रह्म, जिस तत्ब्रह्म को जानकर प्राणी केवल जरा और मरण से इस कष्ट से छूटने का प्रयत्न करता है, तो वो, वो तत्ब्रह्म क्या है, कौन है वो भगवान? गीता ज्ञानदाता ने गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर तीन में उत्तर दिया है, वो परम अक्षर ब्रह्म है। देखिएगा अध्याय नंबर सात का श्लोक नंबर ट्वेंटी नाइन।
ये उनतीस नंबर है। इसमें कहा कि जरा मरण मोक्षाय माम आश्रित्य यतंती ये, माम आश्रित्य मेरे इस ज्ञान का आश्रय करके कि तत्वदर्शी संत को खोज लो, तो वो यतंती ये जो प्रयत्न करते हैं जरा और मरण मोक्ष है, जरा और मरण के मोक्ष के लिए ही जो प्रयत्न करते हैं, ते ब्रह्म तत्विदु कृत्स्नम अध्यात्म से कर्म अखिलम, वह पूरे अध्यात्म को, तत्ब्रह्म को और सभी कर्मों से परिचित हैं, जानते हैं, विदु माने जानते हैं। इन्हीं का अनुवाद पढ़ते हैं। जो मेरे शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए, जरा माने बुढ़ापा वृद्ध अवस्था होती है, इन्हों का लिख दिया वे पुरुष उस तत्ब्रह्म, तत्ब्रह्म उस ब्रह्म को, संपूर्ण अध्यात्म को, संपूर्ण कर्मों को जानते हैं। ये तीसरा श्लोक में ये कहा है आठवें अध्याय के कि केवल जो मुझे ही सब कुछ समझ रहे हैं वो मुझे ही जानते हैं, वो तो मुझे ही जानते हैं बस। फिर यहाँ बताया आठवें अध्याय का प्रथम मंत्र में अर्जुन ने पूछा गीता जी में, किम तत्ब्रह्म किम अध्यात्म किम कर्म पुरुषोत्तम अधिभूत अधिभूतम से किम प्रोक्तम अधिदेवम किम उच्यते। इसका वह ब्रह्म क्या है, और इसका आठवें अध्याय के तीसरे श्लोक में उत्तर दिया है गीता ज्ञानदाता ने। आठवें अध्याय के तीसरे श्लोक में वह परम अक्षर ब्रह्म है। अब इससे सिद्ध हो गया गीता ज्ञानदाता से कोई अन्य परम शक्ति है जो जीव को पूर्ण सुखी कर सकती है और पूर्ण मोक्ष प्रदान कर सकती है। अब यहाँ गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर पाँच और सात में गीता ज्ञानदाता ने कहा है कि मेरी भक्ति कर, मुझ, मुझे ही प्राप्त होगा। और आठवें अध्याय के आठ नौ दस में तीन मंत्रों में कहा कि उस परमेश्वर परम अक्षर ब्रह्म की यदि तू साधना करेगा, उसकी भक्ति की कमाई के बल से, योग के बल से, भक्ति की शक्ति के की ताकत से, तो उसको प्राप्त हो जाएगा। आठवें अध्याय के तेरहवें श्लोक में गीता ज्ञानदाता अपनी साधना का मंत्र बताता है, ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म व्यवहारन माम अनुसमन ये प्रयाति तजन देहम स याति परमाम गतिम।
मुझ ब्रह्म का केवल एक ओम मंत्र है, और जो इसकी अंतिम श्वास तक सिमरन करता हुआ, इसका अंतिम श्वास तक सिमरन करता हुआ छोड़कर जाता है, वो ओम से मिलने वाली परम गति को प्राप्त होता है। ओम से मिलने वाली परम गति कौन सी है? ब्रह्मलोक। आठवें अध्याय के सोलहवें श्लोक में कहा कि ब्रह्मलोक पर्यंत, ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी फिर वापस जन्म मृत्यु में आते हैं, तो इससे भी पूर्ण मोक्ष नहीं हुआ, जन्म मृत्यु का दीर्घ रोग कटा नहीं। फिर सत्रहवें अध्याय के तेईसवें श्लोक में गीता ज्ञानदाता ने कहा है उस परम अक्षर ब्रह्म के पाने का, ओम तत्सतिथि निर्देश है ब्रह्मण तिर्विद समर्थ है। ब्रह्मण माने सचिदानंद घन ब्रह्म। देखिएगा सत्रहवें अध्याय का तेईसवां श्लोक दिखाते हैं, अध्याय नंबर सत्रह और श्रीमद् भगवद गीता ये तेईसवां श्लोक है। ओम तत्सत इति निर्देश है ब्रह्मण तिर्विदय समर्थ है ब्राह्मणा तेन वेदा च यगा च विहिता पुरा। इसका स्पष्ट क्या है? ओम से ओम तत् तत् सत सत, ओम तत् सत ऐसे ये तीन प्रकार का ब्रह्मण माने सचिदानंद घन ब्रह्म का नाम कहा है। ब्रह्मण माने सचिदानंद घन ब्रह्म कर रहे हैं, यानी परम अक्षर ब्रह्म समझो इसको, परम अक्षर ब्रह्म का नाम है यो। अब हम फिर आते हैं वापस आठवें अध्याय के अध्याय नंबर आठ के ही वापस आ जाते हैं। ये देखिएगा तेरहवें श्लोक पे, ये देखा आठवां अध्याय, आठवां अध्याय गीता जी का, और ये तेरहवां श्लोक यहाँ पर है, तेरहवां। अब हम संस्कृत भी पढ़न जोगे हो गए, ऐसी बात नहीं, देवनागरी लिपि है यार। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म व्यवहारण माम अनुसमरण ये प्रयाति तजन देहम स याति परमाम गतिम। अब ये गीता ज्ञानदाता कहता है कि माम ब्रह्म, मुझ ब्रह्म का, ओम इति, ओम यह एकाक्षरम, एक अक्षर है, नथिंग एल्स, व्यवहारण अनुसमरण यानी उच्चारण करके सिमरण करता हुआ, यह याति तजन दे प्रयाति तजन देहम, जो शरीर छोड़कर जाता है इसका सांस स्मरण करता हुआ, यह याति परमाम गतिम, वह परम गति को प्राप्त होता है। यहाँ से शुरू होता है ओम ओम, जो पुरुष ओम इस एक अक्षर ब्रह्म को उच्चारण करता हुआ और उसके अर्थ स्वरूप मुद निर्गुण ब्रह्म का चिंतन करता हुआ शरीर को त्याग कर जाता है, वह पुरुष परम गति को प्राप्त होता है। ओम से होने वाली परम गति वो कौन सी है? ब्रह्मलोक। ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी फिर पुनरावर्ती में आते हैं। देखिएगा आठवें अध्याय का यही फिर सोलहवां श्लोक। हे अर्जुन, ब्रह्मलोक पर्यंत सब लोग पुनरावर्ती में हैं। ये स्टार लगा के इन्होंने यह विश्लेषण भी किया है। अर्थात जिनको प्राप्त होकर पीछे संसार में आना पड़े, वहां जाकर भी फिर वापस संसार में आना पड़े, ऐसे पुनरावर्ती बोलते हैं इसको, पुनरावर्ती। इसका विश्लेषण किया, पुनरावर्ती का अर्थ डिफाइन किया इन्होंने। तो इसे सिद्ध हो गया कि ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी वापस आते हैं ओम नाम का जाप करने वाले। आगे गए ना बावड़े रहते भी सब जाही, बिन साहेब की बंदगी कहीं ठोड़ ठिकाना नहीं। अब आठवें अध्याय का पांच और सात और आठ नौ दस मंत्र कंसेप्ट क्लियर कर देगा, देखिएगा। आठवें अध्याय का अब हम ये पांचवा श्लोक पढ़ेंगे। इसमें गीता ज्ञानदाता कहता है, जो पुरुष, जो साधक अंत काल में मुझे ही स्मरण करता हुआ शरीर का त्याग कर जाता है, वह मेरे साक्षात स्वरूप को प्राप्त होता नहीं, वह मद भावम याति, मेरे वाले भाव को प्राप्त होता है, मेरे पर आसक्त हो जाता है। और इसमें कुछ संशय नहीं। छठे में ये बताया है कि जो अंत समय में जिस भी भाव में भावित रहता है, अंत समय में उसी को प्राप्त करता है मृत्यु के उपरांत। छठे में तो एक नियम बताया है, विधान बताया है, जहाँ साता बादशाह हुई, इसका अर्थ ये है। एक कुंती पुत्र अर्जुन अंत काल में जिस जिस भी भाव को स्मरण करता हुआ शरीर का त्याग कर जाता है, करता है, तो उस उसको ही प्राप्त होता है। सदा उसी तदभावम भावती, उसी भाव से भावित रहता है, यानी उसी पर आसक्त रहता है, उसी में भावना बनी रहती है उसकी। इसका अर्थ ये है। आगे बताया है, इसलिए सातवें में कहा है कि इसलिए सब पर, सब समय में निरंतर मेरा स्मरण कर और युद्ध भी कर, अर्पण किए मनबुद्धि युक्त होकर निसंदेह मुझे ही प्राप्त होगा। अब इसमें क्या बताया है कि ये एक नियम है, अंत समय में जिस भी, जिस पर आसक्त, जिसमें आशा रख के जी शरीर छोड़कर जाता, अंत उसके बाद उसी के पास पहुंच जाता है। अब कहता तू सब मुझे प्राप्त करना, मेरे को प्राप्त करना है तो मेरे में मन वाला हो, मेरी ही साधना कर, युद्ध भी करना पड़ेगा। यहाँ तो युद्ध करना पड़ेगा मेरी शरण में रहेगा तो। और युद्ध करने वाले को फिर शांति सौंपने में नहीं, इससे सिद्ध है कि ओम नाम के जाप करने वाले को शांति नाम की चीज नहीं। इसलिए अठारहवें अध्याय के बैसठवें श्लोक में कहा कि अर्जुन तू सर्वभाव से उस परमेश्वर की शरण में जा, उस परमेश्वर की कृपा से ही तू परम शांति को और शाश्वत स्थान यानी उस सनातन परम धाम को प्राप्त होगा। इससे सिद्ध हो गया कि गीता ज्ञान दाता कहता है मेरी शरण में रहना तो युद्ध करना पड़ेगा तुझे, अब तू सोच ले। तो जहां युद्ध करना वो शांति नाम की चीज नहीं है। और ये ओम से शांति खोजे न कि ओम शांति बोली शांति सपने में भी ना हो। अब गीता जी अध्याय नंबर आठ के आपने पाँच छः सात पढ़ लिए, अब आठ नौ दस में उस परम अक्षर ब्रह्म की महिमा बताई है, देखिएगा अध्याय नंबर आठ का ये श्रीमद् भगवद गीता, ये सातवां तक पढ़ लिया हमने, अब आठवां पढ़ेंगे, यहाँ इसका अनुवाद है। हे पार्थ, परमे ये नियम नहीं है, ये अपने आप नियम तो उसमें लिखना चाहिए था। परमेश्वर के अभ्यास योग युक्तेन, ये ध्यान पर जोड़ रहेगा टा, ध्यान के अभ्यास रूप योग से युक्त नहीं, नाम से, नाम बता रखा ओम तत्सत। अब जैसे ये परमात्मा के उस लोक को पाना है हमने, जहां जाकर सुखी होंगे। परमात्मा तो यहाँ आते रहे हैं, हमें दर्शन भी होते रहे हैं, वो बता कर गए ऐसे साधना करो, इस साधना से इस तरीके से तुम उस स्थान को प्राप्त होगे, जहाँ जाने के बाद फिर लौट कर नहीं आना। तो उसके लिए मजदूरी है या साधना हमारी। जैसे हैंडपंप लगाना है, हैंडपंप किस लिए लगाने, लगाना है? क्योंकि हमने जल हमारा इष्ट है, हमने जल चाहिए और जल पृथ्वी में, उसके लिए हैंडपंप लगाने के लिए जो भी हमने इंस्ट्रूमेंट यूज किए हैं, बुक की, पाइप और जितने भी ये सारा कुछ प्रोसेस जो है उसके पाने का, यह हमारी साधना है या पूजा नहीं है। पूजा तो हम उसकी जल की कर रहे हैं जिसको पाना है हमने। तो ये मंत्र जो हैं, ओम तो इस ब्रह्म का और तत् ये अक्षर पुरुष का, अक्षर पुरुष एक पेड़ है, निरंजन वा की डार, तीनों देवा शाखा है, ये पात रूप संसार, और तत् उस अक्षर पुरुष का, और सत ये सार नाम है, आदि नाम है, ये परम अक्षर ब्रह्म की पूजा है, उस, उसके, उसके पाने का मंत्र है। यानी इन सबको मिला करके हमने नु सोच ले हैंडपंप लगेगा, सारे प्रोसेस है। जैसे श्वास, उस श्वास से Satnam के दो अक्षर का जाप करना है, ये तो समझ लो बोकी मार रहे हम और पाइप नीचे कर रहे हैं, पाइप पहुंच गई जल तक। फिर उसके बाद काम शुरू होता है सार नाम का, यानी मशीन समझो, सार नाम सार शब्द है, और उससे जो वस्तु मिलेगी वो हमारा इष्ट है, जल। तो ये, ये गलत बताते हैं। ध्यान दुनिया तीन तड़ंगा डांड तो मतलब था। देखिएगा आठवें अध्याय का, अब हम आठवां श्लोक पढ़ रहे हैं, आठवें अध्याय का, ये आठवें का यहाँ अनुवाद है।
हे पार्थ, परमेश्वर के अभ्यास उन उस नाम के अभ्यास से, जो उसका सच्चिदानंद ब्रह्म का नाम है ना, उसके अभ्यास से के योग से युक्त, उसकी भक्ति से युक्त, दूसरे ओर न जाने वाले चित्त से, यानी बिल्कुल किसी और इष्ट की देव की पूजा नहीं करनी, उस भगवान को इष्ट मानकर पूजा करनी। निरंतर चिंतन करता हुआ परम दिव्य पुरुष, परम प्रकाश रूप दिव्य पुरुष को यानी परमेश्वर को ही प्राप्त होता है। गीता ज्ञान दाता से अन्य को प्राप्त होता है। और नौवें में कहा है जो कवियम, यदि इस कवि को छेड़ दूंगा तो लंबा चैप्टर बन जाएगा, आप इनका अनुवाद पढ़ के अपना जो कंसेप्ट वो क्लियर करते हैं। जो सर्वज्ञ लिख दिया इन्होंने, ये परमात्मा का नाम है। अनादि, सबके नियंत्रता, सूक्ष्म से अति सूक्ष्म, सबके धारण पोषण करने वाले, अत्यंत अचिंत स्वरूप, आदित्य वर्णम यानी सूर्य की तरह चमकदार, चमक, चमकने वाला प्रकाश रूप। अब सूर्य प्रकाश रूप अतः निराकार कैसे हो गया? सूर्य तो साकार है वो परमात्मा, लेकिन उसका शरीर तेजों में है। तमसे माने अविद्या से अति परे सच्चिदानंद घन परमेश्वर का श्रवण करता हुआ। आठ नौ पढ़ दिया हमने, दसवां, आठवें अध्याय का दसवां आ गया। करता हुआ वह भक्ति युक्त पुरुष अंत काल में योग बलेन यानी भक्ति की शक्ति से, योग माने भक्ति, जो साधना हमने की है उस भक्ति की शक्ति से बिरकुटी के मध्य में प्राणों को अच्छी प्रकार स्थापित करके फिर निश्चल मन से श्रवण करता हुआ उस दिव्य परम पुरुष, दिव्य रूप परम पुरुष पुरुष परमात्मा को ही प्राप्त होता है। उस परमात्मा को, परम अक्षर ब्रह्म को प्राप्त होता है। अपने आत्माओं, इसी के संदर्भ में परमात्मा ने कहा है कि गुण तीनों की भक्ति में ये भूल पड़ो संसार, कहें कबीर निज नाम बिना कैसे उतरो पार। अब आप जी भक्त हैं क्योंकि आप दूध के जले हुए आए हो और अब लस्सी को भी फूकने की चेष्टा करते हो। कई भक्त कहते हैं, एक व्यक्ति, एक भक्त आया श्रद्धालु, और उसके साथ चार पांच चेले भी, वो चेले ला रहे थे उसको।
और वो संत था। उन चेलों के समझ में आया, उनको पता लग गया कि ये गुरुजी भी बनेगा पशु। उसको समझा बुझा के लाए, जी देखो हमने चाहिए भगवान, आप भी परमात्मा के लिए प्रयत्न कर रहे हो और आप हमें भी यही बताना चाह रहे हो, परमात्मा की भक्ति करो। आज हमने जो ज्ञान सुना है एक, आप उसका निर्णय करो और चलो आप भी चलो वहाँ देखो। यहाँ आए, उसने ज्ञान सुना, समझा। अब चेलों के कहने से उसने मानना पड़ा, नाम ले लिया। अब देख उल, अब उल्टी गंगा चढ़ाओगे परमात्मा, अब चे, गुरुआ ने चेले पार करवाओगे, इन्हें समझा बुझा के लाओगे, क्यों डले ढोरे अपने कर्म फोड़ रहे हो आप, कल्याण करवा लो चल के। तो वो तो चातुर आदमी था, कर्म गणे बिगड़ गए थे उसके, अभिमान शेष था। नाम लेकर गया, पहला मंत्र ले गया। फिर क्या कहता उन चेलों के सामने है या मिलते समय चार नौन खड़े, उसके चार इधर खड़े। कहने लगे एक तरफ तो आप कहते हो मेरी एक प्रार्थना है, सुनना सुना मैं बस सुना, एक तरफ तो कहते हो इनकी पूजा नहीं करनी है, अरे ये मंत्र वही दे रहे हो, देखो भाई देखो, बता भाई। अब उसने एक मिनट में क्या समझाऊं मैं उस, क्योंकि उसने तो ये चाहा था कि चेले फिर मेरे चिपके रहे, इनके कल्याण से कोई लिंक नहीं था उसका, अज्ञानी आदमी था वो। अपने आत्माओं ये भक्ति नहीं दे रहे हम इनकी। अब जैसे हम विदेश में गए हुए हैं और वहाँ के जो इन प्रबंधक हैं, जैसे हमने किसी से कनेक्शन ले रखा बिजली का, किसी से टेलीफोन का, और किसी से गैस का, पानी का, या बैंक लोन ले रखा है, तो उनका जो कर्जा वापस दे रहे हैं, देना है, तो क्या उनकी हम पूजा कर रहे हैं? वो तो हमारा एक, एक इंसानियत के ना-, नाते परम कर्तव्य बनता है, उनका टैक्स दें, बिजली वालों का बिल भरें, वो हमारा कनेक्शन जारी रखें। ये क्या उनकी पूजा थोड़ी कर रहे हैं, आसान थोड़ा हम कर रहे हैं उन पर। हम पैसे दे रहे हैं और उनसे ले रहे हैं, और वो क्या आसान कर रहे हैं हमारे ऊपर। तो इतनी समझ रहेगी, अभिमान छूटता नहीं प्राणी का। तो ये कंसेप्ट क्लियर करना चाहता है दास के हम इनकी पूजा नहीं करते। हम पूजा तो कबीर परमात्मा की करते हैं, उस सतलोक में जाने की करते हैं। उसके लिए जो जो भी क्रियाएं हमने करनी है वो क्रियाएं कर रहे हैं हम। ये अब इनकी मजदूरी कर रहे हैं, साधना कर रहे हैं, पूजा नहीं कर रहे हम। अब कैसे कर रहे हैं, पहले तो ये कंसेप्ट करते हैं क्लियर कि तीन देव की जो करते भक्ति, उनकी कदे ना होवे मुक्ति। अब ये तो है सही साधना, ऐसे करने से लाभ होगा, गीता ज्ञानदाता कहता है। और जो इन तीनों देवताओं तक की पूजा करते हैं, सातवें अध्याय के बारह से लेकर और पंद्रह तक रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी की जो साधना करते हैं, इन्हीं को इष्ट मानकर पूजते हैं, उनके लिए कहा है जो इनको फाइनल गॉड मान रहे हैं, कंप्लीट गॉड, तो उनके लिए कहा है कि वो मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकते, मोक्ष प्राप्ति नहीं हो सकती उनसे। इस सातवें अध्याय में निर्णायक ज्ञान दे रखा है और ये कहा गीता ज्ञानदाता ने कि अर्जुन अब ऐसा ज्ञान बता दूंगा जिसके जानने के बाद फिर कुछ भी शेष जानना नहीं रहेगा। और कति बिल्कुल सही बता रखा है, देखिएगा ये सब सातवां अध्याय है, इसका दूसरा मंत्र देखिएगा। मैं तेरे लिए इस विज्ञान सहित तत्व ज्ञान को पूर्णतः कहूँगा, जिसको जानकर संसार में फिर कुछ भी जानने योग्य शेष नहीं रह जाता। हो गया खत्म। हम इसको थोड़ा सा शॉर्ट में पढ़ेंगे। सातवें अध्याय का हम बारह से शुरू करते हैं। सातवां अध्याय का हम बारह से शुरू करेंगे। ये बारहवां श्लोक। अभी और भी जो सतगुण से उत्पन्न होने वाले भाव हैं और रजोगुण से तथा तमोगुण से उत्पन्न होने वाले भाव हैं, उन सबको मुझसे ही होने वाले हैं ऐसा जान, परंतु वास्तव में उनमें मैं और वे मुझ में नहीं है। अब अभी ताज़ा ताज़ा ये सिद्ध किया आपको कि रजगुण ब्रह्मा है, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी। तो इन तीनों गुणों से क्या होता है? रजगुण ब्रह्मा से के दबाव से, इसके प्रभाव से, रजोगुण के प्रभाव से हम संतानों उत्पत्ति करते हैं। यहाँ के ठाठ बाट की हमारे अंदर एक जब, जबरदस्त प्रेरणा बनती है, ये रजोगुण के प्रभाव से बनती है। और फिर सती थी सतोगुण प्रभाव से एक दूसरे में ममता मोह फंस जानी, जबरदस्त जकड़े जाते हैं। और तमोगुण का अपना पता ही है, क्रोधाना ये भगवान शंकर के, विष्णु जी के तमोगुण से है। तो क्या बताया है कि इन तीनों गुणों से जो कुछ भी हो रहा है, सती थी सत सृष्टि, सती थी और संहार, इसका निमित्त मूल कारण तो मैं हूँ, लेकिन मैं इनमें नहीं, ये मुझ में नहीं, क्योंकि ये इनसे अलग रहता है, अपने पुत्रों से भी गुप्त रहता है। ये काल के पुत्र हैं, रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी। तो ये क्या बता रहा है, आगे देखिएगा, सातवें अध्याय का तेरहवां श्लोक पढ़ेंगे, बारहवां हमने पढ़ लिया।
गुणों के कार्य रूप सात्विक, राजस, तामस, इन तीनों प्रकार के भावों से सारा संसार प्राणी समुदाय मोहित हो रहा है। इन तीनों गुणों से परे मुझ अविनाशी को नहीं जानता। अब इस कितना कह रहा है कि ये तीनों गुणों के रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी से ही जकड़ी हुई है इनकी बुद्धि। इनसे ऊपर ब्रह्म मुझे भी ना जानते, इनसे अधिक लाभ मैं दे सकता हूँ। आगे देखना चौदहवें में क्या किया। अध्याय नंबर सात के श्लोक नंबर हम चौदह को पढ़ रहे हैं। क्योंकि यह अलौकिक अति अद्भुत त्रिगुणमयी मेरी माया रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिव जी के द्वारा फैलाया गया जाल बड़ी दुस्तर है, यानी बड़ी खतरनाक है। परंतु जो पुरुष केवल मुझको निरंतर भजते हैं वे इस माया का उल्लंघन कर जाते हैं, अर्थात इससे ऊपर उठ जाते हैं जो ब्रह्म साधना करते हैं। अब पंद्रहवें में कहा है, इस माया के द्वारा जिनका ज्ञान राजा चुका है, रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिव जी तक जो सीमित है, तमगुण शिव जी तक जो सीमित है, इन्हीं को इष्ट मानकर पूजते हैं, इनसे आगे किसी की सुनने को तैयार नहीं और, और किसी की बात को नहीं सुनते। ये देखिए, वे असुर स्वभाव को, राक्षस स्वभाव को धारण किए हुए मनुष्यों में नीच दूषित कर्म करने वाले मूर्ख मूढ़ लोग मुझको नहीं भजते। और फिर अपने बारे में बताता है, मेरी भक्ति भी चार प्रकार के करते हैं। चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृत न अर्जुन, आर्त जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरत भरत गीता ज्ञानदाता ने स्पष्ट कर दिया कि मुझे छोड़कर अन्य देवताओं की रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिव जी की जो पूजा करते हैं और किसी की उन पर वहां तक उनकी बुद्धि हरी जा चुकी है, इनसे आगे कोई सुनते नहीं। जैसे ये आचार्य शंकराचार्य, ये जितने भी पवित्र हिंदू धर्म के गुरु धर्म गुरु हैं, ये ब्रह्मा विष्णु महेश, ये विष्णु जी शंकर जी और श्री कृष्ण जी पर हमारी बुद्धि को सीमित कर दिया। हम इन तागे किसी की सुनना तैयार नहीं, कट मरे एक दूसरे के साथ हैं। तो कहते हैं राक्षस राक्षस स्वभाव को धारण किए मनुष्यों में नीच दूषित कर्म कर्म, कर्म करने वाले मूर्ख, ये मेरी भक्ति भी ना करते हैं। ओए होए। अब इनको चार संज्ञा दे दी एक श्लोक में, राक्षस स्वभाव को धारण किए हुए मनुष्यों में नीच दूषित कर्म करने वाले मूर्ख। अब थोड़ा सा प्रमाण देते हैं, जैसे हिरण्यकशिपु ने रजगुण ब्रह्मा की पूजा करी थी, अपने पुत्र का शत्रु हो गया, हल्दी की गांठ पाकर पंसारी बन गया और सबको कह दिया मेरी भक्ति करो।
अपने पुत्र का शत्रु हो गया, जुल्म गुजारे। फिर परमात्मा ने आकर उसकी छाती तोड़ी, कुत्ते वाली मौत मरा राक्षस कहलाया, रजगुण ब्रह्मा का उपासक।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
सर नमस्कार।
नमस्कार सर जी,
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम बाबूराव आवलेकर है।
सर कहाँ से आए आप?
मैं सुहागपुर से आया हूँ सर। मेरा पूरा पता है बाबूराव आवलेकर, मुक्काम पोस्ट सुहागपुर, तहसील जिला बैतूल, मध्य प्रदेश।
सर Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
सर जी शुरू में तो मैं जब से मेरे को होश आया, जब से मैं हनुमान जी की भक्ति करता था। शुरू में जैसा मैं इतना भक्तिवान हो गया था कि यानी गांव का सारा चंदा जमा करके हनुमान जी के मंदिर के आसपास साफ सफाई करना, खपरे वपरे वहाँ छाना, तो उसके आधार से मैं बहुत लीन हो गया था। तो मैं सुंदरकांड मेरे को पूरा याद था, तो मैं हनुमान जी की साधना करता था, पूजा करता था सर जी मैं। और उसके बाद में फिर थोड़ा सा मैं होशियार हुआ, यानी थोड़ा ज्ञान आया, तो हमारे बड़े पिताजी तो थे, वो भी गुरु भेष में रहते थे, तो मैंने उनसे नाम दीक्षा ली थी। तो उनने नाम दीक्षा में मेरे को ओम नाम दिया था सर जी। तो ओम नाम की मैं साधना करता था।
आपके जो भाई है क्या उनको गुरुपद पर रहने का और गुरु दीक्षा देने का अधिकार है?
जी नहीं।
फिर भी आपने उनसे नाम दीक्षा ली,
जी
फिर क्या हुआ?
सर जी। फिर धीरे से फिर हमको ये नॉलेज हुआ कि भाई जब तक के ज्ञान नहीं हुए साचा, तब लगे गुरु करो दस पाचा। फिर हमने आगे की ओर ये बताया तो कुछ गांव के लोग मथुरा गए हुए थे। तो मथुरा में जब हम सत्संग में बैठते थे गांव में, तो कुछ लोग जब सत्संग आखिरी कगार पे होता था वो ध्यान भजन करने लगते थे। तो हमको कह दिया जाता था भाई आप थोड़ी देर हट जाओ क्योंकि हम ध्यान भजन कर रहे हैं, या तो बाहर हो जाओ, कहीं भी टाइम पास कर लो। तो वो क्या करते थे, चादर ओढ़ के कान में उंगली डाल के और वो कुछ ध्यान भजन करते थे। तो हमारे समझ में इन्हें कि भाई ये कर क्या रहे हैं, ये क्या क्या चीज़ है ये भक्ति साधना। तो हमारे दिल में ये उमंग हुआ कि हमको भी और कोई गुरु से नाम लेना चाहिए। तो हमको प्रेरणा हुई। तो फिर हम उन्नीस सौ बयानवे में मैं मथुरा गया और वहाँ से जय गुरुदेव जी से हमने नामदान लिया। तो जब नामदान लिया तो उनने हमको नाम दिए निरंजन, ओम, रारंग, सोहम और सतनाम। अब जब ये नाम दिया तो इनकी साधना हमने की 2017 तक के, ये बयानवे से लेके 2017 तक के जय गुरुदेव की साधना की। फिर धीरे धीरे पता चला, हम वहाँ सत्संग में जब मथुरा जी गए, वहाँ पे भी सत्संग सुना, तो जय गुरुदेव के बगल में एक उनका एक भक्त बैठा रहता था, वो घट रामायण पढ़ के बताता था। तो वो घट रामायण में लिखा था कि भाई पांचों नाम काल के जानो, तब दानी मन शंका मानो।
और पांचों नाम जीव जब भाका और छठवां नाम गुप्त करी रखा। तो हमने ये शंका करी कि भाई छठवां नाम तो गुप्त है और गुरु महाराज ने हमको पांच नाम दिए, तो पांच नाम दिए तो, तो अब छठवां नाम गुप्त है तो वो कौन सा नाम होगा। तो हमको यहाँ पे थोड़ा डाउट होता था, तो डाउट होता था तो देखा हमने तो ये नामों के बारे में जानकारी हमको मिली कि भाई ये है। तो जब बाद में ये नाम हमको उच्चारण करने लगे तो फिर हमको ऐसा लगा कि भाई यही सब कुछ है।
सर, आपने बचपन से ही बड़ी श्रद्धा के साथ, बड़ी लगन के साथ भगवान हनुमान की पूजा की और भी अन्य देव देवताओं की पूजा आप करते थे। आपने गुरु भी बनाया, जय गुरुदेव पंथ से आपने नाम दीक्षा ली, तो फिर आपको संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने की क्या जरूरत आन पड़ी?
आ, मैं को क्या हुआ था, मैं आ, आ, बैतूल आ रहा था काम पर सर जी, तो रास्ते में मेरा एक्सीडेंट हो गया। मैं डायरेक्ट तो सीधा सीधा बताता हूँ, एक ऑटो खड़ी थी, ऑटो के सामने से कुत्ता आया, मेरी गाड़ी उस पर टकरा गई, मैं गिर गया। और गिर गया तो गाड़ी का कांच मेरे हाथ में गड़ गया और ये दाढ़ी में, तो चार पाँच टाके यहाँ लगे थे, चार पाँच टाके हाथ में, और ये हाथ पे ऐसा गिरा था कि जैसा बिल्कुल पूरे भारी भरकम था वो गाड़ी का पूरा लोड, तो ये एकदम सुन हो गया था। उसके बाद में मैं भर्ती हुआ हॉस्पिटल में, मेरा इलाज हुआ यहाँ दो तीन महीने मैंने थेरेपी भी करवाई। तो जिन हाथ को लगा था वो तो अच्छे हो गए, पर जिसको नहीं लगा था उसको अंदरूनी चोट थी, तो वो हाथ ना ऊपर जाए और ना नीचे आए ना पीछे जाए, मेरे को कपड़े दूसरे लोग पहना देते थे। तो मैं बैतूल से मेरे को रिफ़र किया गया कि भाई आप भोपाल जाओ, तो मैं हमीदिया गया, वहाँ भी इलाज कराया, पर वहाँ भी मेरा हाथ सीधा नहीं हुआ। उसके बाद में फिर मेरे को बताया किसी ने कि भाई आप एम्स जाओ, तो एम्स हॉस्पिटल गया मैं यहाँ पे। तो जब एम्स हॉस्पिटल में गया तो उन्होंने बोला भाई आपको एम आर आई करवाना पड़ेगा, आपको ऐसी इतनी सारी, क्योंकि सारी फाइलें मेरे पास थी पहले के जो मैंने इलाज करा था उसके, तो उनने देखा तो बोले आपकी एम आर आई होगी। तो मैंने कहा ठीक है सर जी कर दो। तो बोले एम आर आई इतने जल्दी नहीं होगी, आपको तारीख दी जाएगी चार महीने की। तो मैंने कहा ठीक है भाई दे दो। तो डॉक्टर के पास गया तो उन्हें बोले चार महीने तक तेरा हाथ तो पूरा ऐसा हो जाएगा जो बेकार हो जाएगा, तो ऐसा कर पाँच छः हज़ार में यहाँ प्राइवेट में यानी एम आर आई करा ले। तो सर जी मेरे पास पैसे नहीं थे, तो मैंने कहा सर जी मैं तो नहीं करा सकता, आप तारीख दे दीजिए। तो उनने तारीख दे दी मेरे को चार महीने की। फिर चार महीने बाद फिर मैं एम्स से गया, तब फिर मेरी एम आर आई हुई, सी टी स्कैन हुआ और सोनोग्राफी हुई, चार पाँच उनने जाँचें करके सर जी मेरे को भर्ती कर दिया। शनिवार का दिन था। अब जब मेरे को भर्ती कर दिया, मैंने विचार लगाया मेरे को भर्ती तो कर दिया, मैं तो अकेला आया यहाँ, कोई यानी कोई तैयारी से नहीं गया था कि मेरे को इलाज कराना, सिर्फ जाँच क्या हुई, जाँच में क्या आता है ये देखने गया था। तो उनने सर जी मेरा हाथ तो आगे पीछे कुछ नहीं होता था, तो उनने मेरे को भर्ती कर दिया। फिर मैंने पूछा सर जी डॉक्टर साहब मैं यहाँ पे भर्ती तो हो गया पर मेरे साथ में कोई नहीं है और खर्चे वर्चे कितना लग जाएगा? तो बोले आपको कम से कम अस्सी हज़ार रुपये लगेगा और फिर आपका जो दवा पानी वो अलग से लगेगा, तो लगभग एक लाख रुपए का खर्चा था वहाँ पे। तो मैंने कहा सर जी आप मेरे को एस्टिमेट बना के दीजिए। तो ये जो दिख रहा है ये सील है और यहाँ पे लिखा है ये एम्स का और मेरा नाम भी पता इस पर लिखा हुआ है, और ये अस्सी हज़ार रुपये उनने लिखा है यहाँ पे कि अस्सी हज़ार रुपये लगेंगे, ये बिल दिया था।
ये एम्स भोपाल का सर्टिफिकेट है।
जी अस्सी हज़ार तो लगते ही लगते, उसके बावजूद भी अलग से पैसा लगता दवाई का इसका उसका, तो कम से कम एक डेढ़ लाख रुपए मेरे को ये गुरुजी के शरण में आने से बचे हैं वो।
तो फिर आपको संत रामपाल जी महाराज जी के बारे में कैसे पता लगा?
सर जी मैं एम्स से रेलवे स्टेशन आया और पंचवली छिंदवाड़ा में बैठा। तो जब मैं ट्रेन में बैठा तो हमारे सामने एक संत रामपाल जी महाराज का एक शिष्य बैठा था जिनका नाम गुलाब दास झरबड़े था। तो अब ऐसी चली तो ज्ञान की चर्चा, मैं भी शुरू से भजन भाव में बैठता था तो ज्ञान मेरे को था ही। तो ज्ञान की जब चर्चा चली तो वो चल रही थी ज्ञान की चर्चा, तो ऐसी बातें बातें में फिर उनने बताया गुरुजी के बारे में कि भाई ऐसे ऐसे संत पृथ्वी पर आए हैं और आपको क्या तकलीफ हुई और आप किस लिए यहाँ पे आए थे। तो मैंने कहा सर जी मेरा एक्सीडेंट हो गया था और मैं एम्स में ये इलाज करने आया था। मैंने कहा मैंने बहुत जगह इलाज किया अब, लेकिन मेरा हाथ पीछे नहीं जा रहा, ना ऊपर जा रहा, ना सामने, यानी सुन हो गया था, हिलता नहीं था कुछ भी, कपड़े मेरे को दूसरे लोग पहना देते थे। तो बोले आप ऐसा करो, आप उड़दन आश्रम जाओ और हमारे गुरुजी से संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा लो, तो देख लेना अगर आपको आराम हो जाए तो, तो ट्राई कर लो एक बार। तो सर जी हमने सोचा कि भाई चलो संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेकर देखते हैं, हो सकता है इनसे अपने को इलाज हो जाए या फ़ायदा हो जाए इनसे। तो इसलिए हमने फिर वहाँ पे सत्रह ग्यारह सत्रह ग्यारह दो हज़ार सत्रह को हमने नामदान लिया संत रामपाल जी महाराज जी से।
तो सर हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जो आपको परेशानियां थी, जो आपको दुख दर्द थे, जो बीमारी आपको थी, क्या संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपकी जो परेशानियां थी, आपको जो दुख दर्द थे, क्या उनमें आपको राहत मिली? क्या उनसे आपको निजात मिली? क्या उनमें आपको कोई लाभ मिला?
सर जी संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद हमने उनने जो हमको नामदान दिया उस नामदान से हमने भक्ति की और ठीक आ, कुछ दिन बाद में मेरा हाथ ऐसा हो गया जैसा कभी कुछ पहले हुआ ही नहीं था, एकदम फ्री हो गया सर जी उनके शरण में आने का।
सर जैसा कि आपने बताया कि एम्स भोपाल ने आपके हाथ ठीक करने के लिए लगभग एक लाख की डिमांड रखी, तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि संत रामपाल जी महाराज जी ने आपकी ये बीमारी कितने पैसों में ठीक की?
जी सर जी यहाँ पे तो कोई पैसा नहीं लिया जाता आ, लिया जाता है, यहाँ पे निःशुल्क नाम दीक्षा दी जाती है और यहाँ कोई पैसा नहीं लगता सर जी।
लेकिन सर आपकी ये जो बीमारी है उसको ठीक करने के लिए कोई दवाई, कोई मेडिसिन कुछ तो किया होगा?
जी सर, वहाँ दवाई हॉस्पिटलों में तो अपने लिए, लेकिन संत रामपाल जी महाराज जी से जो नाम दीक्षा ली इसके बाद में ना मैंने कोई जड़ी ली, ना कोई टानिक पी, ना कोई दवा ली, ना कोई ऐसी लेप लगाया, कुछ भी नहीं करा सर जी। और वैसे ही मेरा हाथ बिल्कुल फ्री हो गया जैसा कभी कुछ हुआ ही नहीं था। सर लाभ जैसा उसके आ, मैं बीमार रहता था सर जी, तो आ, जब देखा जब हमारा एक बैग था तो हमारे परिवार में सभी लोग जैसा एक भर्ती हो गया उसके बाद में फिर वो बैग भरे ही रहने देते थे, फिर दूसरा गया, फिर आए दो चार आठ दिन बाद फिर बैग लेके फिर बैतूल गए, फिर आए तो आठ पंद्रह दिन में हमारे एम्बुलेंस बिल्कुल बंदी रहती थी सर जी वहाँ पे। तो संत रामपाल जी महाराज जी के शरण में आने से हमको ये लाभ हुए सर जी।
आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज को सर जी मैं आ, ये प्रार्थना कर सकता हूँ, संदेश तो नहीं दे सकता, मैं प्रार्थना कर सकता हूँ उनसे कि भाई हमको गुरु करना आवश्यक है। तो जैसे इस हमें इस संसार में जब आए तो हर जगह पुरावा आता है कि भाई भाई गुरु के बिना कुछ नहीं हो सकता, गुरु बिना भाव निधि तर, ये रामायण का उदाहरण है कि गुरु बिना भाव निधि तर ही न कोई, चाहे गुरु बिरंची सम होई। तो हमको गुरु करना पड़ेगा। अब गुरु तो हम कर लेते, जैसे हमने जय गुरुदेव जी को गुरु किया था, अब गुरु किया उनने पांच नाम दिए, लेकिन वो घट रामायण में लिखा था कि ये तो अब छठवां नाम तो और कोई। इसलिए हमारे संत रामपाल जी महाराज ने कबीर साहब के इसमें से बताया कि राम राम सब जगत बकाने और आदि राम कोई बिरला जाने। तो हमको उस वो राम की खोज करना पड़ेगा। तो वो कौन बताएगा हमको? तत्वदर्शी संत बताएगा जो सदगुरु होगा। गुरु तो हमने बहुत किए, लेकिन अब हमको सदगुरु करना पड़ेगा। तो मैं भक्त समाज से यही प्रार्थना करना चाहता हूँ कि संत रामपाल जी महाराज जी को आप गुरु बना, पहले उनका ज्ञान सुने, पहले हमको टटोले कि जैसा एक व्यापारी होता है, जैसे चावलियों की बोरी होती है उसमें वो परखी मार के देखता है कि भाई इसमें क्या खड़ा है। तो हमने जितने भी गुरु किए आज तक के सबको टटोले कि इनने हमको क्या नामदान दिए, और उन नाम को फिर चला, जो हम पैसे जेब में लेके घूम रहे हैं नकली वाले, जरा देखो तो पहले चला के वो यहाँ चल रहे कि नहीं चल रहा है। तो हमको पहले इनकी देखना पड़ेगा कि गुरु कौन है सदगुरु कौन है। तो हमको संत रामपाल जी महाराज ने पूर्ण ज्ञान दे दिया इस पृथ्वी पर। उनके बराबर मैं तो दावे के साथ कह सकता हूँ कि उनके बराबर इस पृथ्वी पर आज कोई संत नहीं है, क्योंकि उन्होंने सबके झोले न से खंगाल के उबड़ के बता दी कि कौन गुरु को क्या नाम दे रहा है। आप संत रामपाल जी महाराज जी के शरण में आइए और अपना कल्याण कराइए।
अगर कोई व्यक्ति संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेना चाहता है तो वो उनसे नाम दीक्षा कैसे प्राप्त कर सकता है?
सर जी, आ, संत रामपाल जी महाराज जी के सत्संग यूट्यूब पे और बहुत से इस पे आते हैं सत्संग उनके, तो आप उनके सत्संग सुन सकते हैं। और उससे उन पे पीली पट्टी चलती है तो उस पर अपने नामदान केंद्र का पता लिखा रहता है, तो वो आप फ़ोन करके और वो पट्टी पे नामदान केंद्र से पता, आप गुरुजी ने तो हमारी इतनी दया कर दी, पहले तो हमको हिसार जाना पड़ता था, लेकिन अब उनके दया से हमको हर ज़िले में उन्होंने नामदान केंद्र खोल दिए। हम तो तरसते थे कि हम हिसार हरियाणा कैसे जाएंगे, हमने कभी देखा नहीं था, लेकिन अब गुरुजी ने ऐसी दया कर दी कि आपको घर बैठे नामदान दे रहे हैं। ये समझ लो कि अपने ही ज़िले में आप नामदान उस पट्टी के ऊपर फ़ोन नंबर है, उस पर नंबर लगाओ, उनसे पूछो कि भाई हम यहाँ रहते हैं तो हमको ये नामदान लेना है तो कहाँ लेना पड़ेगा, तो वो आपको सारी जानकारी उस फ़ोन नंबर से मिल जाएंगी। इस प्रकार से आप संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा ले सकते हो।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। सत साई।
आप सुन रहे थे जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज जी के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jagatgururampalji.org। Sant Rampal ji Maharaj ji के शुभ आशीर्वाद से पूरे विश्व भर में 500 से भी ज्यादा नाम दीक्षा केंद्र हैं, जिन पर संत रामपाल जी महाराज जी द्वारा ऑनलाइन निशुल्क नाम दीक्षा दी जा रही है। अपने नजदीकी नाम दीक्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें eight two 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 eight eight zero five four one.
गरीब धन जननी धन भूमि धन, धन नगरी धन देश, धन करणी धन कुल धन, जहां साधु प्रवेश। जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के चौहत्तरवें अवतरण दिवस के अवसर पर दिनांक 6, 7, 8 सितंबर 2024 को नेपाल सहित भारत के सभी सतलोक आश्रमों में तीन दिवसीय महासमागम का आयोजन किया जा रहा है। इस पवित्र अवसर पर तीन दिवसीय अखंड पाठ, विशाल भंडारा, विशाल सत्संग समारोह जैसे कई भव्य कार्यक्रम भी होंगे, जिसमें आप सभी नगर व ग्राम निवासियों को इस विशाल अद्वितीय भंडारे में सादर आमंत्रित किया जाता है। आयोजन स्थल का पता है सतलोक आश्रम धनाना धाम, सोनीपत, हरियाणा। इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण सुबह सवा नौ बजे से दोपहर सवा बारह बजे तक Sant Rampal ji Maharaj YouTube channel और spiritual leader Sant Rampal ji Maharaj Facebook page पर भी देख सकते हैं।